आइडिया। मम्मा मम्मा मुझे मुझे mango shake पीना है।
बेटा। दोस्तों, आज मेरे बच्चे को mango shake पीने की इच्छा है तो चलिए घर पे हेल्दी और टेस्टी mango shake बनाना शुरू करते हैं। Mango milk shake बनाने के लिए यहाँ पे हम दो पके हुए आम लिए जिसे साफ पानी से धोकर इसका छिलका चाकू के हेल्प से उतार लेंगे। और अब हम इसका पल्प को एक बाहर कटोरी में निकाल लेंगे और गुठली और छिलके को साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे हम ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें पल्प को ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो स्पून चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। खुशबू के लिए इलायची पाउडर। और अब हम इसमें दो कप ठंडा दूध डालेंगे। इसे गर्म करके ठंडा कर लिए हैं, थोड़ा देर फ्रिज में रखकर और इसे ढक्कन बंद करके अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। दोस्तों, आप अगर और भी ज़्यादा ठंडा पीना चाहते हैं तो इसमें चार से पाँच आइस क्यूब भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे बच्चे के लिए बना रही हूँ तो आइस क्यूब को स्किप कर रही हूँ। और अब हमारा mango shake अच्छे से बनकर तैयार है और इसे हम ढक्कन हटा कर देखते हैं। बहुत ही कम समय में तैयार हो जाती है घर पे mango shake और इसे दो गिलास में बाहर निकाल लेते हैं। यम्मी और टेस्टी mango shake बनकर तैयार है। इसे और भी अच्छा दिखने के लिए ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेते हैं। यहाँ पे हम पिस्ता और बादाम लिए हैं। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं या तो आइसक्रीम भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे आइसक्रीम को भी स्किप कर रही हूँ। तो चलिए, काफ़ी देर से रौनक इंतज़ार कर रहा है कि मम्मा कब mango shake बनाएगी।
Thank you mamma.
वेलकम बेटा। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।